जैशी कृष्ण दोस्तो बीयसरा फैमिली में आपका स्वागता है दोस्तो आज मैं अपने भाईयों के लिए जो अपना विजनस करते हैं या कोई दुकान चलाता हैं फैक्टरी या कोई भी वेपार करते हैं देखें जब आपका कोई मतला आप बहुत महनत कर रहे हैं लेकिन आपकी बिक्री नहीं बढ़री आपका वैपार ठप होता जा रहा है आपके ग्रहा कम आ रहे हैं तो देखे उन्हीं के लिए आज मैं बहुत अच्छी वीडियो लेके आई हूँ इसने आप जरूर करेगा यह चोटे-चोटे से उपाए हैं और बहुत ही सरल है जिससे कि आपक सब्सक्राइब करें वगले बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरी आने वाली सबी वीडियो का जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप तक पहुछ सकें दोस्तों मेरी हमेशा कोशिश ऐसी होती है कि मैं ऐसे उपाए लेकर आओ ऐसी वीडियो लेकर आएं जिससे आपको ला देखे दोस्तों जब ऐसी मतलब परेशानी आती है बिकरी कम होने लगते हैं क्योंकि हमारी आजीवी का उसी पर डिपेंड करती है जो हमारी आर्थि का पर्चे चलते हैं जब ऐसे स्तिदी आती है तो देखें बहुत परेशानी होती है भाईयों को भी बहनों को भी कि हम ऐसा क्या करें और जिससे कि हमारा बिजनस है वो ग्रोव करने लग जाया हमारा ग्रहाग बढ़ने लग जाया तो आज मैं उन्हीं के लिए बहुत अच्छे उपाय लेकर आई हूं आप जरूर इनको करिएगा देखें दोस्तों मैं हमेशा जो भी उपाय बताती हूं पाठ पुजा से संबंदित बताती हूं कभी भी ऐसे कोई मतलब तोने टोटके वाली चीज़े नहीं बताती देखें हमेशा अपने इश्वर पर आस्ता जरूर र हैं कि मतलब भगवालन की पाठ पूजा कर रहे हैं तो आपका कोई नुकसान हो तो आप जरूरी ने उपायों को करिए देखें सबसे पहले स्टार्टिंग से करेंगे और मतलब लास तक आप जरूर इस वीडियो को देखेंगा आपको निश्यत ही लाब मिलेगा बहुत से भाई ये गलतिया भी करते हैं या बहने हैं तो वो भी गलती करती होंगी तो अगर कोई ही ऐसी कोई गलती कर रहे हैं तो उनको जरूर मतलब दोहराईए मत देखें सबसे पहले शुरू से शुरू करते हैं कि देखें जब आप दुकान खोल रहे हैं अपना शटर उपन कर तो आप देखे सबसे पहले मालक्षमी का ध्यान जरूर करा करें उनका समरण करा करें महालक्षमी नमया जे मालक्षमी कहते हुए अपने दुकान का शटर खुलना चाहिए आप कोशिश करें कि मालक्षमी का ध्यान करने के बाद ही आप अपना ताला खुलें जिससे कि आपके जो दुकान में मा लक्ष्मी का प्रवेश पहले हो जाए आपसे पहले तो दोस्तों देखें सबसे बड़ी गलती जो बहुत से भाई करते हैं मैंने देखा भी है कि जब वो शटर का ताला खोलते हैं तो शटर में ही जो ताला होता है उसको उसी में लॉक कर देते हैं और अफर रखनादीह तो कभी भी आप जब ताला खोलते हैं तो उसको अपनी दुकान में लेकिं, ताला और चावी अब को अलग अलग रखनाे और अपने काउंटर कभी नीं रखना चाहिए क्योंकि जो लोहा होता है वो शनी का कारक होता है जब आपने अपनी काउंटर में सबसे पहले शनी को बिठा लिया तो फिर आपकी बिक्री कहां से बढ़ेगी तो आप मतलब दुकार में कहीं पर भी ताला और चाबी को अलग-अलग रखे कहीं पर यहां पर आप नित्ते मतलब चाबी रखे तो आपको डेली वहां पर मिल जाएगी तो ऐसे रखना है आपको काउंटर के अंदर चाबी नहीं रखनी है तो आप अलग-अलग रखें एक जगा बना ले यह और उसके देखें आप साफ सफाई करिए दुकान की क्योंकि देखें मा लक्ष्मी वहीं वास करती है जहां सचता होती है और पवित्रता होती है तो आप जब भी मतलब चालीस दिन तक तो जरूर करें, चालीस दिन तक अगर आपको घंगा जल निमलता है तो गो मुत्र ले लिजिए, उसका छिराखाव करके देखे, चालीस दिन करके देखे, आपको खुद ही फरक देखेगा, इसके अलावा दोस्ति देखए, दुकान में आप यह फेक्टरी य और जब भी आप पूजा करते हैं अगर उस समय पर आपके कोई ग्रहाक आ गया कोई कस्टमर आ गया तो आप उसको देख लिए लेकिन दस मिनट के लिए या दो मिनट या पाँच मिनट जितना भी समय आप जब पूजा करते हैं तो शांती से करिए और ध्यान लगा कर करिए और जब भी आप आरती करते हैं तो देखिए मतलब जो कपूर होती है ना उससे जरूर करा करें अपनी दुकान में अगर कपूर की धूली दिखाएंगे तो कैसा भी अगर वह पा मतलब नकरात्मक उड़ जा ओती है वो दूर हो जाते क्योंकि दुकान में हर तरह के लोग मतलब आते हैं कि कि पू किसी चीज़ से मतलब तो नजर दोश हो जाता है तरह तरह के लोग आते हैं तरह से गुम फिर कर देखे चपलों से आते हैं तो बहुत negativity आ जाती हो कई बारी किसी की नजर या फिर मतलब आपकी जो दुकान है वो बंध जाती है तो बंधी दुकान के खोलने के भी मैं उपाय बता रही हूँ तो आप इनको जरूर करा करें अगर आप आरती करतें दीपक जलाते तो एक कपूर नित्य प्रति देखे 40 दिन तो जरूर करके देखे आपको 100% लाब मिलेगा गंगा जलका छड़काव और कपूर और एक जटा वाला नारियन उस पर स्वास्तिक बना लेजिए और किसी भी अच्छे दिन या नहीं तो शुक्रवार के दिन से स्वास्तिक बना या कहीं पर ऐसी जगा रख लीजिए जहां पर किसी की मतलब नजर आपड़े की कोई इसको टोके ना और फिर आठवे दिन जब साथ दिन तक आपकी दुकान में रखा रहना चाहिए आठवे दिन शुक्रवार के दिन ही आपको किसी भी माता मंदिर में उसको रखके आना ह देखना अगर कोई भी अगर आपकी दुकान कैसी भी बंधी हुई है कोई भी टोक लगी वे नजर दोश है तो वो अवश्य ही दूरूगा दोस्तों इसके अलावा देखे एक लाल कपड़े पर मैं एक धन की पोटली बतारी हूँ जो आप मतलब अपने दुकान में या जह पांच मतलब पैसर रखते हैं वहाँ रख सकते हैं देखें पांच गुमती चक्रे हुद्ध से कच्च दूद में दूद में घून जल धोकर धूप दीप से देखिए हल्दी का आपको यह रोली का पांचो गौमती चक्र पर तिलक करना है और एक शुद्ध घी का दीपक जलाकर मा लक्ष्मी के किसी भी मंत्र का ओम मालक्ष्मी नमनमय फिर या जै मालक्ष्मी कहते हैं मतलब मालक्ष्मी के किसी भी मंत्र का 108 बार जाता है शुब माना जाता है उसको और पांच यह गौमती चक्र को आप अपनी मतलब लालकपड़े में बांध कर जहां आप अपना पैसा रखते गल्ला बना रख आपने वहां इसको रख दीजिए देखना 40 दिन में ही या 21 दिन में ही आपको पहले से बहुत अधिक सवहार के दिन देखेยं निवार केदिन देखे तांतregular q i you sound कॉिला होता यह वहर कारे के लिए कि लोग हमसे इर्शा करते हैं तो शुचते हैं कि हम कैसे न कैसे उसके शारइर्ष लिक या फिर मतलब जो आर्थिक होती है मतलब हमारे धन बरकत के लिए मतलब उस पे बान देते हैं कोई ऐसे मतलब क्रिया कर देते हैं जिससे कि हमारी दुकान बंध जाती है बिकरी नहीं बढ़ती है आप कितनी भी कोशिश कर लें कितने भी उपाय कर लेते हैं भी आपको लाब नहीं मिलता तो आप यह उपाई जरूर करके देखिए पांच मंगलवार या फिर शनिवा देखें सबसो ग्राम काला कोईला लेना है आपको और उतनी ही मातरा में आपको काली उड़द जिसे मा कहते हैं काली उड़द लेनी है और अपनी दुकान में साथ ब सब्सक्राम या सबा किलो ऐसे आप उतनी ही मातरा में मतलब काले उड़द ले ले और साथ बार घुमाएं सीधी तरफ से घुमाकर किसी भी बहते हुए पानी में उसको विसाजित करें पांच या तो मंगलवार कर ले या शनिवार कर ले देखना आपको शित ही लाम मिलेग दोस्तों मैंने आज जो आपको उपाए बताये ना वो देखे अगर आपकी दुकान बंधी हुई है तब ही मतलब खुल जाएगी और वैपार बढ़ने लगेगा और धन बरकत के लिए जो मैंने छुट-छुटे उपाए बताये जिस प्रकार मैंने शटर खोलने से लेकर ब मोटी रंकम होती है या तो आप आप जो आपने काउंटर बनाया उसके नीचे एक और बनला बना लीजिए जहां आप लगे क्योंकि देखें से लureकान में को बाहते हैं कि द खनाने नेêuों मैंने चाहिए किसी के नजर नहीं पढ़ने चाहिए नहीं तो देखें सामने वाले के मन में कैसे भाव आते हैं कैसे टोक लग सकती है तो आपका वैपार वैसे भी बंद हो सकता है तो आप जो मोटी रखम होती है आप उसको एक अलग गल्ला बना लीजिये और जो खुले पैसे होते हैं या चेंजिस होते हैं उसके लिए अलग रखी है तो जब भी आप दुकान बढ़ाते हैं तो जहां आप मेन अपनी मतलब जो पूंजी रखते हैं जहां पर आपने मोटी रखम रखी है उसको खोल कर मा लक्षमी का धन्यवाद अवश्य किया करें कि मा लक्षमी आज मेरा वैपार बहुत अच्छा चला है आप और बरकत दें कल इससे और अधिक मेरा वैपार अधिक चले जिससे कि मैं अपना घर परिवार का जो खर्चा है उसे चला सकूं मतलब माता लक्षमी का धन्यवाद अवश्य किया करें और देखें अपनी दुकान में जब भी आप पूजा करते हैं क्योंकि मा लक्षमी को सुगंदित चीजे बहुत ही अधिक पसंद है तो आप ज्यादा खुश्बू वाली धूबत्ती अगरबत्ती जो आप जलाते हैं और एक इत्र अवश्य रखा करें और थोड़ा थोड़ा सा रोज मतलब अपनी दुकान में या फिर मंदिर में अ देखना मा लक्षमी की कृपा अवश्य ही आप पर बनेगे आपका वैपार अवश्य ही चलेगा दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक और शेयर अवश्य करें और आप सभी से निवेदन हैं कि इन उपायों को करके जरूर देखिए आपको निशित ही लाब मिलेगा आप सभी को जैशित